नमस्कार साथियों, आज हम देखेंगे प्रश्नावली चार दशमलव तीन के आगे का प्रश्न। इससे पूर्व के वीडियो में हमने प्रश्नावली चार दशमलव तीन के प्रश्न क्रमांक एक के छः भाग को बता दिया था। तो आज देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो। तो प्रश्न क्रमांक दो क्या कर रहा है, एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच योग प्राप्त करने के लिए समांतर श्रेणी सात, दस सही एक बटे दो, चौदह के कितने पद लेने होंगे। तो यहाँ स्पष्ट है कि प्रथम पद जो है सात है, द्वितीय पद दस सही एक बटे दो। अब सर्वांतर निकालने के लिए इसमें से इसको घटा देंगे तो दस से एक बटे दो में से सात घटाएंगे तो ये आ जाएगा साढ़े तीन, और साढ़े तीन को हम लिख सकते हैं तीन दशमलव पाँच। और यहाँ इन पदों का योग आपको दे दिया गया है एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच, तो उसको हम किस प्रकार से हल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने उसको शो किया है। तो प्रथम पद प्रश्न के अनुसार है, फिर द्वितीय पद, उसके बाद सर्वांतर जो कि सूत्र होता है बी माइनस ए या दूसरा पद माइनस पहला पद, इसमें से इसको हम घटाएंगे दूसरे में से, तो साढ़े दस में से सात घटाएंगे तो ये आ जाएगा तीन सही एक बटे दो, जिसको हम तीन दशमलव पाँच भी लिख सकते हैं। इसके बाद हमको दिया गया है प्रश्न में एस एन बराबर एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच। अब मान लेते हैं कि समांतर श्रेणी के एन पदों का जो योग है वो कितना है, एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच है। तब श्रेणी के एन पदों का योग का जो सूत्र होता है उसको लिखेंगे एस एन बराबर N by two, two A plus N minus one D. अब इस सूत्र में एस एन की जगह जो उसका वैल्यू है एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच उसको यहाँ रख देंगे, एन बाई टू जैसे का तैसा, टू जैसे का तैसा। अब यहाँ ए है और ए का वैल्यू हमारा जो दिया गया है सात, इसको यहाँ रख देंगे, प्लस एन माइनस वन जैसे का तैसा, और डी, डी का वैल्यू जो हमने निकाला तीन दशमलव पाँच उसको यहाँ रख देंगे। इसके बाद ये एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच जैसे का तैसा, ये जो दो है इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो ये भाग में है, इधर आके इससे गुणा हो जाएगा, बराबर में यहाँ बचेगा एन, दो का सात से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चौदह, एन माइनस वन से तीन दशमलव पाँच का हम गुणा कर देंगे तो तीन दशमलव पाँच का एन से होगा तो तीन दशमलव पाँच एन, और तीन दशमलव पाँच का एक से होगा तो माइनस में तीन दशमलव पाँच हो जाएगा। अब इसका कर देंगे गुणा तो एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच दूनी होता है दो हज़ार तिरानवे दशमलव शून्य, ये एन जैसे का तैसा, इस चौदह में से तीन दशमलव पाँच घटेगा तो चौदह में से तीन घटा हो गया ग्यारह, और ग्यारह में से दशमलव पाँच घटेगा तो ये हो जाएगा दशमलव पाँच, तो दस दशमलव पाँच प्लस में तीन दशमलव पाँच एन जैसे का तैसा, अब इस इधर इस जीरो का कोई वैल्यू नहीं है तो इसको हम जैसे का तैसा लिख सकते हैं, जीरो को हटा करके, और इस एन का कर देते हैं दोनों से मल्टीप्लाई, तो एन का इससे होगा तो दस दशमलव पाँच एन हो जाएगा और एन का इससे होगा तो इसके साथ में लग जाएगा एन में स्क्वायर, तीन दशमलव पाँच एन का स्क्वायर हो जाएगा। अब इस पद को कर देते हैं इधर पक्षांतर, तो हम इसको पहले लिख सकते हैं तीन दशमलव पाँच एन स्क्वायर प्लस दस दशमलव पाँच एन, और ये जब उधर जाएगा तो इसका चिन्ह माइनस हो जाएगा, तो माइनस दो हज़ार तिरानवे बराबर जीरो। अब यहाँ दशमलव वाले पॉइंट हैं, दशमलव में हमको दिक्कत होता है, तो इस दशमलव को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, दो से गुणा कर देंगे। तो दो से गुणा करने से क्या होगा, हमारा दशमलव वाला झंझट समाप्त हो जाएगा, क्योंकि पैंतीस दूनी होगा सत्तर और सत्तर मतलब सात दशमलव शून्य, और दशमलव के बाद शून्य को लिखने की जरूरत नहीं है, तो ये हो जाएगा सात एन स्क्वायर प्लस दस दशमलव पाँच दूनी होता है इक्कीस दशमलव शून्य, तो दशमलव के बाद शून्य को हटा देंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस, और दो हज़ार तिरानवे दूनी हो जाएगा चार हज़ार एक सौ छियासी बराबर में शून्य। अब ये जो पद है थोड़ा बड़ा है और हम ये देखेंगे कि सात, इक्कीस और चार हज़ार एक सौ छियासी तीनों सात के टेबल में आता है, तो हम इन सभी को सात से भाग दे देंगे, तो ये सात एकम सात और ये हो जाएगा सात तिया इक्कीस, सात पंचे पैंतीस, बचेगा यहाँ छः, इस आठ से मिल के हो जाएगा अड़सठ, ये हो जाएगा सात नवा तिरसठ, बचेगा यहाँ पाँच, इस छः से मिल के हो जाएगा छप्पन, तो सात अट्ठे छप्पन, तो इस प्रकार से ये हो जाएगा पाँच सौ अंठानवे। अब ये आपका बन गया वर्ग समीकरण, और इस वर्ग समीकरण को हम गुणनखंड विधि से जब हल करेंगे तो हमको यहाँ एक और पाँच सौ अंठानवे का गुणा करके इसका एलसीएम निकालना पड़ेगा, और एलसीएम निकाल के हम उसको दो भागों में इस प्रकार से तोड़ेंगे कि जोड़ने या घटाने से तीन मिल जाए और गुणा करने से पाँच सौ अंठानवे। तो हम उसको किस प्रकार से तोड़ सकते हैं, जो पाँच सौ अंठानवे है उसको तोड़ने के लिए हम सबसे पहले दो का उपयोग करेंगे, तो दो दूनी चार बचा एक, ये हो जाएगा उन्नीस, फिर दो नवा अट्ठारह बचा एक, ये हो जाएगा दो नवा अट्ठारह। अब ये सीधा सीधा दो से जाएगा नहीं, तीन से जाएगा नहीं, चार से नहीं जाएगा, पाँच से नहीं जाएगा, छः से, सात से, आठ से, नौ से, दस से, ग्यारह और बारह तक नहीं जाएगा, ये सीधे जाएगा तेरह से, तो तेरह दूनी छब्बीस और तेरह तिया उनचालीस, इसके बाद ये जाएगा सीधा सीधा तेईस से, तो इस प्रकार से आपका गुणनखंड हो जाएगा दो गुणा तेरह गुणा तेईस गुणा एक, और इसको हम तोड़ सकते हैं किसमें, तेईस और तेरह दूनी छब्बीस के रूप में। तो छब्बीस माइनस तेईस, तो छब्बीस में से जब तेईस घटाएंगे तो आपको मिल जाएगा तीन, और छब्बीस का तेईस से गुणा करेंगे तो आ जाएगा पाँच सौ अंठानवे। तो हम इसके मध्य पद को इस प्रकार से तोड़ सकते हैं, एन स्क्वायर प्लस इस तीन को लिख सकते हैं छब्बीस माइनस तेईस एन माइनस पाँच सौ अंठानवे बराबर में शून्य। ये एन स्क्वायर जैसे का तैसा, कोष्टक हटाएंगे तो इस एन का इन दोनों से हो जाएगा मल्टीप्लाई, छब्बीस एन माइनस तेईस एन माइनस पाँच सौ अंठानवे। अब दो दो का हम जोड़ा बना लेंगे, तो दो दो का जोड़ा इस प्रकार से बना सकते हैं, एन स्क्वायर प्लस छब्बीस, ये माइनस बाहर निकल जाएगा तो ये माइनस जो है प्लस में बदल जाएगा, तेईस एन प्लस पाँच सौ अंठानवे। इन दोनों में एक समान हमको एन दिख रहा है तो यहाँ बचेगा एन प्लस छब्बीस माइनस इन दोनों से जगह से हम तेईस निकालेंगे तो तेईस निकालने के बाद यहाँ बचा एन, और तेईस के टेबल में पाँच सौ अंठानवे आता है छब्बीस बार में। अब देखेंगे कि ये दो कोष्टक जो है एक समान हो गया तो इसको एक बार लिखेंगे, इसके बाद बाहर पहले कोष्टक के बाहर है एन और दूसरे कोष्टक के बाहर माइनस तेईस, इसको हम दूसरे कोष्टक में लिख लेंगे बराबर में जीरो। अब इनमें से कौन सा हमारा आंसर है ये जानने के लिए या तो पहला कोष्टक जो है एन प्लस छब्बीस बराबर जीरो या दूसरा कोष्टक एन माइनस तेईस बराबर जीरो हो जाएगा। अब यहाँ तक होने के बाद इस छब्बीस को उधर पक्षांतर करेंगे तो एन बराबर माइनस छब्बीस, या इस माइनस तेईस को उधर पक्षांतर करेंगे तो एन बराबर तेईस हो जाएगा। चूँकि ये माइनस में आ रहा है और पदों की संख्या कभी भी ऋणात्मक नहीं होती तो ये क्या हो जाएगा, अस्वीकार हो जाएगा। अस्वीकार्य क्यों अस्वीकार हो, क्योंकि पदों की संख्या कभी भी ऋणात्मक नहीं होता। अतः हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एन बराबर तेईस। इसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री में। तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, समांतर श्रेणी चौबीस इक्कीस अठारह के कितने पद लिए जाएं ताकि उनका योग अठहत्तर हो। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए भी हमको प्रोसेस सेम टू सेम करना है। तो देखेंगे यहाँ पर भी वैसे ही होगा, प्रथम पद आपको दे दिया गया है, देखेंगे चौबीस दिया है, द्वितीय पद इक्कीस दिया है, इक्कीस में से चौबीस घटा देंगे तो हमको मिल जाएगा कितना, माइनस तीन। अब प्रश्न में यहाँ पर कितने पद लिए जाएं कि उनका योग अठहत्तर हो, तो यहाँ जैसे एक हज़ार छियालीस दशमलव पाँच था वैसे ही यहाँ पर अठहत्तर है, तो हमको सेम काम करना है। मान लेंगे कि श्रेणी के एन पदों का योग जो है अठहत्तर है, तब एन पदों के योग का जो सूत्र है एस एन बराबर N by two, two A plus N minus one D, इसी सूत्र का उपयोग करेंगे तो यहाँ एस एन की जगह आ जाएगा seventy eight, N by two जैसे का तैसा, दो जैसे का तैसा, और ए जो प्रथम पद है तो प्रथम पद हमारा कितना है चौबीस है, तो यहाँ पर ए की जगह रख देंगे चौबीस प्लस एन माइनस वन जैसे का तैसा, और डी की जगह फिर यहाँ रख देंगे माइनस थ्री जो कि यहाँ प्राप्त हुआ।
इस दो को इधर पक्षांतर करेंगे तो ये सेवेंटी एट से ये दो क्या होगा, गुणा हो जाएगा, तो अठहत्तर दूनी हो जाएगा एक सौ छप्पन, यहाँ बचेगा एन, और चौबीस का दो से गुणा करेंगे तो चौबीस दूनी अड़तालीस, माइनस तीन का जब एन से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस तीन एन, और माइनस तीन का माइनस वन से करेंगे तो ये माइनस इस माइनस से हो जाएगा प्लस थ्री। इसके बाद इस थ्री और इस फोर्टी एट को हम जोड़ देंगे तो अड़तालीस और तीन हो जाएगा इक्यावन, माइनस में तीन एन, बाकी सब जैसे का तैसा। अब इस एन का भी हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों से गुणा, तो एन का इक्यावन से होगा तो इक्यावन एन, और एन का माइनस थ्री एन से होगा तो माइनस थ्री एन स्क्वायर, एक सौ छप्पन यहाँ भी जैसे का तैसा रहेगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इन दोनों पदों को इधर पक्षांतर कर देंगे तो ये माइनस तीन एन स्क्वायर इधर है, जब उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और ये इक्यावन एन जब इधर आएगा तो यहाँ प्लस में है, इधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस, और ये एक सौ छप्पन जैसे का तैसा है तो इसके सामने कोई चिन्ह नहीं है, मतलब प्लस है, तो ये प्लस एक सौ छप्पन बराबर हो जाएगा जीरो। अब ये आ गया वर्ग समीकरण, लेकिन हम देख सकते हैं कि यहाँ तीन, इक्यावन और एक सौ छप्पन तीनों तीन से भाग जा सकता है, तो हम इसको तीन से भाग दे देते हैं। तो इस प्रकार से तीन एकम तीन, तीन सत्रम इक्यावन और तीन बावन होता है एक सौ छप्पन, तो तीन से पूरा कट जाएगा। अब फिर से ये आपका वर्ग समीकरण है, तो हम इसको गुणनखंड विधि से तोड़ेंगे तो इसको इस प्रकार से तोड़ना है कि जोड़ने या घटाने से सत्रह आए और गुणा करने से बावन। तो हम इस सत्रह को क्या लिख सकते हैं, तेरह प्लस चार, तो तेरह और चार जोड़ेंगे तो आ जाएगा सत्रह, और तेरह से चार का गुणा करेंगे तो आ जाएगा बावन। तो इस प्रकार से सत्रह को हम तोड़ सकते हैं तेरह प्लस चार में, और जब कोष्टक हटाएंगे तो इस माइनस का इन दोनों से फिर क्या हो जाएगा गुणा, तो एन स्क्वायर जैसे तैसा माइनस तेरह एन और माइनस का प्लस से होगा तो हो जाएगा minus four n plus fifty two जैसे का तैसा। अब फिर से हम क्या करेंगे, दो दो का जोड़ा बना लेंगे इस प्रकार से, तो एन स्क्वायर माइनस तेरह एन एक कोष्टक में माइनस बाहर निकालेंगे तो फोर एन और ये प्लस बदल जाएगा माइनस में फिफ्टी टू बराबर में जीरो। अब प्रत्येक कोष्टक में उभयनिष्ठ देखेंगे तो यहाँ भी एन है, यहाँ भी एन है, दोनों जगह से एन निकाल देंगे तो यहाँ बचेगा एन माइनस थर्टीन माइनस यहाँ फोर है, यहाँ फिफ्टी टू है, दोनों फोर के टेबल में आता है तो यहाँ से फोर निकाल देंगे तो यहाँ हो जाएगा एन माइनस थर्टीन। अब देखेंगे कि ये दोनों कोष्टक जो है n minus thirteen n minus thirteen एक समान है तो इसको लिख देंगे एक बार, और जो बच गया तो पहले कोष्टक के बाहर एन माइनस फोर दूसरे कोष्टक के बाहर, तो इसको इस रूप में लिख सकते हैं। अब इसके बाद फिर से वही काम करेंगे, या तो पहला कोष्टक बराबर जीरो मतलब n minus thirteen equal zero, या दूसरा कोष्टक n minus four equal zero. तो यहाँ से माइनस थर्टीन को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये प्लस में आ जाएगा, वैसे इस माइनस फोर को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये भी प्लस में आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा जो आंसर होगा वो एन बराबर तेरह भी आंसर है और एन बराबर चार ये भी आंसर है, तो ये दोनों हमारा आंसर ही होगा। आशा करता हूँ कि ये प्रश्न आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है, किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद एक, अंतिम पद ग्यारह और योग जो है छत्तीस है, तो पदों की संख्या और सर्वांतर ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर पदों की संख्या और सर्वांतर ज्ञात करना है, बाकी शुरुआत का प्रोसेस फिर वैसे ही होगा, लेकिन सर्वांतर दे दिया गया है। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए जो दिया है उसको लिखेंगे कि श्रेणी का प्रथम पद ए बराबर एक दे दिया है, श्रेणी का अंतिम पद आपको एल बराबर ग्यारह दे दिया है और एन पदों का योग दे दिया है छत्तीस। तो हमको जो ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है, पदों की संख्या मतलब एन ज्ञात करना है और सर्वांतर डी ज्ञात करना है। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए हम जानते हैं कि समांतर श्रेणी के एन पदों का जो योग का सूत्र होता है, एक दूसरा सूत्र होता है, उसका यहाँ उपयोग होगा S n equal n by two A plus L, जहाँ एन पदों की संख्या है, ए प्रथम पद और एल अंतिम पद है, एस एन एन पदों का योग है, तो एन पदों का योग हमको दिया गया है छत्तीस, एस एन की जगह ए और एल की जगह भी यहाँ वैल्यू रख देंगे तो हमको एन का मान मिल जाएगा। तो हम रख देते हैं एस एन की जगह छत्तीस, एन बाई टू जैसे तैसा, ए की जगह वन और एल की जगह इलेवन, तो ये हो जाएगा। इस दो को इधर पक्षांतर, तो छत्तीस दूनी हो जाएगा बहत्तर, एक और ग्यारह जुड़ेगा तो ये हो जाएगा बारह, कोष्टक से बाहर निकालेंगे तो हो जाएगा बारह एन, और इस बारह को कर देंगे इधर पक्षांतर तो बहत्तर के नीचे जाएगा, तो ये एन बराबर क्या हो जाएगा बहत्तर बटे बारह। और इसको हम काट सकते हैं बारह एकम और बारह छक्के, तो एन का मान हमको मिल जाएगा छः, और एन का मान छः मिला मतलब छः पदों का योग जो है वो आपका कितना है छत्तीस है। तब उसी का उपयोग करेंगे, अर्थात समांतर श्रेणी के छः पदों का योग छत्तीस है, तब छः पदों का योग जो सूत्र है S n equal n by two two A plus n minus one D से, तो इस सूत्र में हम एन की जगह छः रख देंगे, तो यहाँ एस सिक्स इक्वल का हो जाएगा six by two two A, A की जगह one plus n minus one, तो एन की जगह यहाँ छः माइनस एक डी हो जाएगा। अब इस एस एन मतलब छः पदों का योग हमको मालूम है कितना है छत्तीस, इसको काट देंगे दो एकम और दो तिया, तो ये कटेगा तीन बार में, दो एकम दो, छः में से एक घटाई हो जाएगा पाँच डी। अब इस तीन को कर देंगे इधर पक्षांतर तो छत्तीस बटे तीन हो जाएगा, बराबर में आ जाएगा दो प्लस पाँच डी। इसको हम काट देंगे तीन एकम और तीन बारह, तो यह हो जाएगा आपका बारह बराबर में दो प्लस पाँच डी। इस दो को कर देते हैं इधर पक्षांतर तो बारह में से दो घट जाएगा तो यह हो जाएगा बारह माइनस दो बराबर में पाँच डी, और बारह में से दो घटेगा तो यह हो जाएगा दस बराबर में पाँच डी। और हमको तो डी का वैल्यू चाहिए तो इस पाँच को कर देंगे पक्षांतर तो यह हो जाएगा डी बराबर दस बटे पाँच, और ये कटेगा पाँच एकम और पाँच दूनी के रूप में, तो आपको डी बराबर मिल जाएगा दो। अतः सर्वांतर कितना हो जाएगा, डी बराबर दो हो जाएगा, जो कि आपको प्रश्न में पूछा गया है। तो ये हो जाएगा आपका प्रश्न क्रमांक चार का आंसर। अब इसके बाद लास्ट देखते हैं आज के लिए प्रश्न क्रमांक पाँच। तो प्रश्न क्रमांक पाँच क्या बोला जा रहा है, किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद सत्रह और अंतिम पद तीन सौ पचास है, यदि सर्वांतर नौ है तो देखो प्रथम पद दे दिया है, अंतिम पद मतलब ए एल दे दिया गया है और सर्वांतर डी का मान दे दिया गया है। आपको इसमें कितने पद हैं मतलब पदों की संख्या एन चाहिए और श्रेणी का योग मतलब एन पदों का योग, ये दोनों चीज़ें चाहिए। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए भी प्रोसेस अभी जैसे कि हमने देखा वैसे ही होगा। तो यहाँ पर दिया है आपको प्रथम पद दिया है, अंतिम पद दिया है और सर्वांतर दिया है। आपको जो ज्ञात करना है पदों की संख्या एन तथा एन पदों का योग। तो अब समांतर श्रेणी का जो अंतिम पद का सूत्र है उसी सूत्र से हम डी का मान ज्ञात करेंगे। तो एन का मान यहाँ से अभी ज्ञात करेंगे तो एल बराबर A plus N minus one D, जो कि आपको प्रश्नावली चार दशमलव एक का है। तो ये एल अंतिम पद हमको दिया गया है तीन सौ पचास रख देंगे, ए प्रथम पद भी हमको दिया गया है सत्रह, उसको भी रख देंगे, प्लस एन माइनस वन जैसे का तैसा, और डी का मान भी हमको दिया गया है उसको रख देंगे, ये जैसे का तैसा सत्रह जैसे का तैसा, और इस नौ का बस इस एन माइनस वन से गुणा हो जाएगा तो नौ का एन से होगा तो नौ एन, नौ का माइनस एक से होगा तो माइनस नौ हो जाएगा। सत्रह में से ये नौ घट जाएगा तो सत्रह में से नौ घटा ये हो जाएगा आठ, फिर इस आठ को कर देंगे इधर पक्षांतर तो तीन सौ पचास में से आठ घटेगा तो ये हो जाएगा तीन सौ बयालीस, इधर बचेगा आपका नौ एन। अब हमको एन का मान चाहिए तो इस नौ को कर देंगे इधर पक्षांतर तो एन बराबर हो जाएगा तीन सौ बयालीस बटे नौ, और जब इसको काटेंगे तो नौ एकम नौ, नौ तिया हो जाएगा सत्ताईस, बचेगा यहाँ सात, ये हो जाएगा बहत्तर, तो नौ अठे बहत्तर। तो इस प्रकार से एन का मान आपको मिल गया अड़तीस। अब जब कि एन का मान अड़तीस मिल गया मतलब आपको अड़तीस पदों का योग ज्ञात करना है, तो अतः कुल पदों की संख्या एन बराबर अड़तीस है। तो अब श्रेणी के अड़तीस पदों का योग जो सूत्र है एस एन बराबर N by two, two A plus N minus one D, इसी सूत्र का ही उपयोग करेंगे। तो इस सूत्र में एस थर्टी एट इक्वल क्या हो जाएगा, अड़तीस बटे दो, टू ए होता है तो ए की जगह सत्रह प्लस एन माइनस वन मतलब अड़तीस माइनस एक और डी का मान नौ। यहाँ से हम दो एकम और दो उन्नीसम के रूप में इसको काट देंगे, सत्रह दूनी हो जाएगा चौंतीस, अड़तीस में से एक के घट के हो जाएगा सैंतीस और गुणा में नौ। अब हम नौ का इस सैंतीस से गुणा कर देते हैं तो सैंतीस नवा हो जाएगा तीन सौ तैंतीस, चौंतीस जैसे का तैसा, उन्नीस भी जैसे का तैसा, इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है तीन सौ सड़सठ, उन्नीस जैसे का तैसा। अब इस उन्नीस का भी इस तीन सौ सड़सठ से कर देंगे गुणा, तो उन्नीस का तीन सौ सड़सठ से करेंगे तो उन्नीस सत्ते हो जाता है एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस की हम लिख देंगे तीन और हासिल हो जाएगा तेरह, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह और तेरह जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस की सात हासिल आएगा बारह, उन्नीस दिया संतावन, संतावन और बारह जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा उनहत्तर। तो इस प्रकार से एस थर्टी एट मतलब अड़तीस पदों का योग आपको मिल जाएगा छः हज़ार नौ सौ तिहत्तर और यही हो जाएगा आपका आंसर। इसके आगे का प्रश्न हम अगले वीडियो में देखेंगे। यदि ये वीडियो और ये प्रश्न आपको समझ में आया तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।